हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज बनाएंगे कुछ अलग। आज हम सिखाएंगे कोई भी अगर doormat हो, हमारा छोटा हो गया है तो उसे बड़ा कैसे बनाएंगे। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं, ये देखिए हमने ये doormat बनाया था इतना बड़ा। अब इसकी जो हमने डिज़ाइन बनाई है ये वाली, अब इसको कैसे हम बड़ा बनाएंगे वो आपको सिखाएंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हम 11 नंबर की सिलाई लेंगे, चाहे आप साड़ी से बनाएं या चुन्नी से, 11 नंबर की सिलाई से आराम से बन जाता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हम यहाँ पे फंदे चढ़ा लेंगे। फंदे चढ़ाने के बाद उसके बाद यहाँ से देखिए, यहाँ फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे। तो ये देखिए, सबसे पहले हम यहाँ से एक रो को सिंपल तरीके से बुन लेंगे। यहाँ से सिंपल बुनेंगे। अब ये देखिए, हम जब फंदा आप इसमें हम एक फंदा doormat से हमने इसको एक फंदा से बनाया था कल की वीडियो में, आप चेकआउट कर लीजिए वहाँ से। तो इस तरीके से आप बना सकते हैं आसानी से। आ, कोई भी doormat हो, आपको कितना भी डिज़ाइनर बनाना है आप इस तरीके से बना सकते हैं, वो भी आसान तरीके से। तो इस तरीके से हम यहाँ से देखिए एक रो हमने बना ली, इधर बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा कि हमने यहाँ से फंदे उठाए हैं। तो इस तरीके से आप आइडियाज़ इस्तेमाल कीजिए, आसानी से बहुत अच्छा doormat बना सकते हैं। तो इस फंदे को हम किनारे से उतार लेंगे। अब यहाँ से सभी फंदों को बुनेंगे तरीके से। आप ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आप पूरा doormat को फुल वॉच कीजिए तभी समझ में आता है, स्किप कर देंगे तो समझ में नहीं आएगा। तो फुल वॉच कीजिए। ये देखिए, अब यहाँ से इसे हम सीधी साइड से लेंगे, पलट लेंगे। पलटने के बाद इस फंदे को हम उतार लेंगे। प्रॉपर किनारे का फंदा हमेशा उतार लेना है, वन साइड से उल्टी साइड से बुनना है और सीधी साइड से हमें उतार लेना है। अब यहाँ से इन फंदों को हम बुनेंगे इस तरीके से, सभी फंदों को बुनेंगे। अब देखिए एक सिलाई पे हमने इनको दो टू रो को ऐसे ही बुन लिया, ध्यान से देखिएगा। अब इसे सीधी साइड लेंगे, पलट लेंगे। अब यह अब देखिए यहाँ से क्या करना है। यहाँ से हमें इस दो फंदे को हमें एक करना है, क्योंकि हमें यहाँ पे डिज़ाइन देनी है। तो यहाँ दो का एक करेंगे इस तरीके से।
और इन फंदों को देखिए हम पूरा बुनेंगे। आप जितना भी छोटा बड़ा होगा उस साइड से आप बना सकते हैं, प्रोसेस सेम ही होता है, चाहे आप छोटा बनाएं या बड़ा, क्योंकि प्रोसेस अलग नहीं होता, इस वजह से इसमें हम फंदे नहीं बता रहे हैं। आपको फंदे अगर नहीं समझ में आ रहा तो आप कमेंट बॉक्स में बताइए, हम आपको फंदे भी बना देंगे। तो यहाँ से भी दो का एक करेंगे, इस साइड से भी, और पूरी रो को ऐसे ही बुनेंगे इस तरीके से। ध्यान से देखिएगा, फुल वॉच कीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब कीजिएगा। तो यहाँ से सीधा लेंगे, आप देखिए इसे पलट लेंगे, फिर से दो का एक करेंगे। अब यहाँ से पूरी रो को बुनेंगे इस तरीके से। ये doormat बिल्कुल जिसको भी बनाना नहीं आता, इजी तरीके से आराम से बना सकता है। इसलिए मैं एक फंदा doormat की बहुत सारी हमने डिज़ाइंस बनाई हुई हैं। आगे आने वाले समय में और भी अच्छे अच्छे डिज़ाइंस आपको एक फंदा doormat की बताएंगे। देखिए इस प्रकार से इन रो को बनाएंगे। ये देखिए अब इसे सीधा लेंगे, पलट लेंगे। यहाँ से फिर से हम दो का एक करेंगे। ध्यान रखिए उल्टी साइड से हमें दो का एक करना है, सीधी साइड से नहीं करना है, उल्टी साइड से करना है। अब यहाँ से इन फंदों को बुन लेंगे इस तरीके से। अब यहाँ से फिर से हम दो का एक करेंगे। आप बड़ा छोटा कैसे भी बनाएं, प्रोसेस सेम ही रखें। जैसे कि मैं बार बार बता रही हूँ, प्रोसेस मेरा सेम ही होता है। अगर कोई डिज़ाइन में चेंज होगा तो हम पूरा doormat ही आपको बताएंगे। अगर प्रोसेस कम ज़्यादा नहीं होता है, एक उसी तरीके से आप बड़ा छोटा कैसे भी बनाएं, प्रोसेस सेम होता है। तो मैं छोटे ही doormat में आपको इसी तरीके से बता देती हूँ थोड़े समय में, तो ज़्यादा आपका टाइम ना लेते हुए कम समय में बताने की कोशिश करती हूँ। तो आप लोग फुल वॉच किया कीजिए। इस तरीके से पलट लेंगे। अब यहाँ से फिर से दो का एक करेंगे और ये देखिए अब हमारा doormat बनने वाला है। तो इस तरीके से अभी और डिज़ाइंस बाकी हैं, तो ध्यान से देखते रहिएगा। फिर से दो का एक करेंगे।
वन फंदा doormat से और भी खूबसूरत सी डिज़ाइन बनती है। मछली doormat क्या आपको सीखना है? अगर सीखना है तो फिर बताइए, मैं आपको बहुत अच्छी सी डिज़ाइन बना के दिखाऊंगी। तो ये देखिए इस प्रकार से अब इसे सीधी साइड से लेंगे और पलट लेंगे। यहाँ से फिर से हम दो का एक करेंगे इस तरीके से। देखिए यहाँ पे हमारा दो का एक हो गया। अब इस फंदे को इस तरीके से लेंगे और नोट लगा देंगे। यहाँ पे इस तरीके से नोट लगाएंगे। अब देखिए एक साइड का हमारा ये बन गया। अब इसी तरीके से ये देखिए, अब जब ये बड़ा doormat बनता है तो इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है इस तरीके से। ये देखिए अब यहाँ से जिस तरीके से हमने फंदे उठाए थे, ये ऑरेंज पे वाइट, आप चाहें तो इस साइड पे भी वाइट ही लगाएंगे तो बहुत खूबसूरत सा लगेगा। और फंदे कैसे उठाएंगे वो चलिए इसमें बताते हैं। हमने वो शॉर्टकट में बता दिया आपको, जिससे अच्छे से समझ में आ जाए। अब यहाँ से फंदे इस तरीके से उठाएंगे, देखिए यहाँ से इस तरीके से फंदे उठाएंगे। यहाँ से ध्यान से देखिएगा, जिसे फंदा नहीं उठाना आता, न्यू वीवर है तो फुल वॉच कीजिएगा। ये देखिए इस प्रकार से उठाएंगे। यहाँ से ये देखिए इस तरीके से पूरी रो में हम फंदे उठाएंगे। ये देखिए आपकी जितनी रो है आप उतने ही फंदे उठाएंगे, ज़्यादा नहीं उठाएंगे, नहीं तो कम ज़्यादा हो जाएगा। जितनी चोटियाँ ये हैं उतने ही फंदे उठाना है हमें, इस चीज़ का ध्यान रखें। आपका कम ज़्यादा जिस तरीके से होता है आप उस तरीके से उठा लीजिए। तो अब यहाँ पे लास्ट में कॉर्नर पे ध्यान दीजिए, ये बिल्कुल कॉर्नर वाला ही फंदा उठाना है। यहाँ से ये देखिए इस प्रकार से उठा लिया हमने फंदा। अब जिस तरीके से यहाँ पे हम बुने इसी तरीके से हमें इस साइड पे बुनना है और हमारा doormat कंप्लीट हो जाएगा, इस तरीके से बन जाएगा। आप चाहें तो यहाँ पे बनाएं और उसके बाद यहाँ पे भी आप तो इसी तरीके से एक इस कॉर्नर पे एक इस कॉर्नर पे इस वाले कलर से बना दीजिए। बहुत ही खूबसूरत सा लगने वाला doormat है। तो आपको ये doormat कैसा लगा तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।